नाकपुर से लगवग 20 किलोमीटर दोरी परस्तित कलमेश्व तरसिल के गोंडखेरी में भूमिगत कोईला खदान परस्तावित हैं गोंडखेरी परिसर में कोईला खदान का बट्टा अदानी पावर महाराश्ट रिमेटिट को दिया गया है कंपनी के आवदन के बाद महाराष्ट पदुश्य नेंद्र मेंडल गुरुवार को कलमे शुरुमे तैसिल में कारती तालाव के पास इसकी जनत सुनवाई का आईजन किया गया था सुनवाई अधिकारी के रूप में निवासी उपजिल अधिकारी सुबाज चौधरी MPBC के विभागी अधिकारी हेमा दीशवंडे MRO राजिंत्र पाठिल सहित कंपणी के अधिकारी भी उपस्तित थे जन सुनवाई के लिए 30 से जादा आवे दनायत हाला कि जन सुनवाई से पहले 24 ग्राम पंचायतों ने अपनी सभाव में प्रस्ताव पारित कर खदान को विरोध दर्शाता पत्र MPCB को दिया था अपिक्षा नुसार विरोध करने वाले जादा तर गाव के ग्राम पंचायत की अधिकारी वह ग्रामिनो सहित पंचायत समिती जिलापरिशत सदस्य भी सुनवाई में उपस्तित थे इस आउसर पर सावनेर के विधायक सुनिल केदार, काटोल के विधायक अनिल देश मुग, पूर्व विधायक रमेश बंक सहित, कलमेश्वर पंचाज समिती सभापती, प्रभाकर पवार, उपसभापती अविनाश पार्दी, जिलापरिशत सदस्य भारती पाठिल, राजूस